यदि हमने बल्ब को बैटरी के साथ जोड़ दिया तो क्या होगा? वह जल उठेगा। यदि कंघी को बालों पर घिसने के बाद हम उसे कागज़ के छोटे छोटे टुकड़ों के पास लाए तो क्या होगा? कंघी टुकड़ों को आकर्षित करेगी। बारिश में आपने आकाश में बिजली को कड़कते हुए अवश्य देखा होगा। जी हाँ, हम विद्युत की बात कर रहे हैं। विद्युत शक्ति हमारे चारों ओर होती है। आज के आधुनिक युग में तो हम इसके बिना जीवन यापन की कल्पना तक नहीं कर सकते। पर यह विद्युत वास्तव में क्या है? आज हम इसी मूलगामी प्रश्न के बारे में सोचेंगे और उसका सही उत्तर प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। आपने इजिप्त के पिरामिड के बारे में अवश्य सुना होगा। बहुत सालों पहले इजिप्त के लोग जादुई मछली के संपर्क में आए। जब भी वे उसे छूते थे तब उन्हें झटका लगता था। उन्हें लगा कि ये जादुई है। यहाँ तक कि उन्होंने उस मछली का उपयोग सरदर्द ठीक करने के लिए भी किया। उन्हें पता ही नहीं था कि वे मछलियाँ बिजली की मछलियाँ थीं। अंबर एक जीवाश्म पेड़ राल है। पुराने ज़माने से ही जिसे अपने रंग और सुंदरता के लिए काफ़ी सराहा जाता है। अंबर को गहनों में इस्तेमाल किया जाता है। प्राचीन इजिप्त के रहवासियों ने इस बात की खोज की थी कि यदि अंबर को हम बिल्ली के रोओं के साथ घिसें तो उसमें जादुई शक्तियाँ निर्माण होती हैं। अंबर अपने से हल्के परों को अपनी ओर आकर्षित कर पाता है। इजिप्त के लोग इस बल के बारे में बड़े ही उत्सुक थे। ग्रीक भाषा में अंबर शब्द का अर्थ इलेक्ट्रॉन्स होता है। इसी कारण हम मानवों ने इस बात का अनुमान लगाया कि ज़रूर यह कोई रहस्यमय बल है। इसे ही हमने इलेक्ट्रिक चार्ज अर्थात विद्युत आवेश कहा। विद्युत आवेश का अर्थ विद्युत के खंडों का निर्माण करना होता है। चलिए अब हम ये कंघी लेते हैं और उसे अपने बालों पर घिसते हैं। यदि हम यह कंघी कागज़ के टुकड़ों के पास ले जाएँ तो क्या होगा? कागज़ के टुकड़े कंघी की ओर आकर्षित होंगे। क्या आप सोच सकते हैं कि किस कृति के कारण ये कागज़ के टुकड़े कंघी की ओर आकर्षित हुए होंगे? जब हमने कंघी को घिसा तब शायद कुछ ऐसा हुआ होगा और इसके कारण ही कागज़ आवेशित हो गया। एल्यूमिनियम की पन्नी का उपयोग हम अन्न रखने के लिए करते हैं। चलिए अब हम एल्यूमिनियम की एक पन्नी लेते हैं।
अब हम उसे आधे में काटेंगे और लगातार उसके बारीक टुकड़े करते रहेंगे। क्या आप बता सकते हैं कि अपने हाथों से हम कितनी बार कर ये कर सकते हैं? शायद दस या फिर पंद्रह बार। यदि हम अत्याधुनिक तकनीकों का उपयोग करें, फिर भी हम उस स्थिति तक कभी ना कभी अवश्य पहुंचेंगे जहाँ पर हमारे लिए उसे और काटना मुमकिन नहीं हो पाएगा। और यही छोटा, उससे छोटा, उससे अधिक छोटा, इतना छोटा कि उसका काटना संभव ना हो, उसे ही हम परमाणु कहेंगे। जब एक सीमा के बाद काटना नामुमकिन हो जाता है। परमाणु आवेशित कणों का एक संकलन है। परमाणु के केंद्र में एक भारी केंद्रक होता है जिसके चारों ओर ऋणात्मक रूप से आवेशित कणों के बादल होते हैं, जिन्हें इलेक्ट्रॉन्स कहा जाता है। केंद्रक में धनात्मक रूप से आवेशित कण होती हैं जिन्हें प्रोटॉन कहते हैं और विद्युत रूप से उदासीन कण होते हैं जिन्हें न्यूट्रॉन कहते हैं। यदि किसी परमाणु में धनात्मक आवेशित प्रोटॉन और ऋणात्मक आवेशित इलेक्ट्रॉन समान हैं, तब हम उसे विद्युत रूप से उदासीन अर्थात बेअसर कहते हैं। यह सोना और चांदी जैसे धातुओं के लिए भी सत्य है। अणु वास्तव में विद्युत रूप से उदासीन दो या दो से अधिक परमाणुओं का समूह होता है। ऑक्सीजन का अणु ऑक्सीजन के दो परमाणुओं से बनता है। पानी का अणु दो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एक परमाणु से बनता है। सारी वस्तुएँ इस प्रकार अद्वितीय अणु और परमाणुओं से निर्माण होती हैं। सारी वस्तुएँ आवेशित होती हैं। आवेश दो प्रकार के होते हैं, धनात्मक आवेश और ऋणात्मक आवेश। धनात्मक और ऋणात्मक आवेश का वास्तव में कोई खास अर्थ नहीं है। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने इन आवेशों को ये नाम दिया। उन्होंने इस बात की खोज की कि ये दोनों आवेश भिन्न प्रकार से बर्ताव करते हैं। वे बिल्कुल विरुद्ध पद्धति से कार्य करते हैं। वे इन्हें शायद काला सफ़ेद या फिर ऊपर नीचे ऐसा कुछ भी नाम दे सकते थे, लेकिन अंत में उन्होंने इनके लिए धनात्मक अर्थात पॉजिटिव और ऋणात्मक अर्थात निगेटिव इन्हीं शब्दों को चुना। जब ये आवेश एक दूसरे के पास होते हैं, तब ये अलग तरीके से बर्ताव करते हैं। समान आवेश एक दूसरे से दूर जाते हैं, अर्थात उनमें विकर्षण होता है, और जो भिन्न होते हैं उनमें आकर्षण होता है। ये बहुत महत्वपूर्ण है। अब आप सोच रहे होंगे कि यदि हमारे आसपास की सारी वस्तुएँ आवेशित होती हैं तो फिर वे एक दूसरे को आकर्षित या फिर विकर्षित क्यों नहीं करती? अधिकतर वस्तुओं में समान संख्या में आवेश होते हैं। ये आवेश संतुलित होते हैं, इसीलिए इसका पूरा प्रभाव वस्तुओं के तटस्थ या फिर उदासीन होने में होता है। इसी कारण हम कह सकते हैं कि वस्तुएँ तटस्थ रूप से आवेशित हैं।
इसी कारण वे ना ही आकर्षित करती हैं और ना ही विकर्षित करती हैं। वस्तुओं को आवेशित होने के लिए कुछ कृति या कुछ करने की आवश्यकता होती है। कुछ करके हम तटस्थ आवेशित वस्तुओं में से आवेशों को या तो निकाल लेते हैं या उनमें आवेश डालते हैं। यदि हम इस पाइप को सूखे हुए पत्ते के पास लेकर जाते हैं तो पाइप में जो ऋणात्मक आवेश हैं उनमें और सूखे पत्तों के ऋणात्मक आवेश हैं उनमें विकर्षण निर्माण होगा। इसका अर्थ ये है कि सूखे पत्ते में धनात्मक आवेश है और पाइप में ऋणात्मक आवेश है और विरुद्ध आवेश हमेशा एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। चूँकि विरोधी आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, इसी कारण सूखे पत्ते आवेशित पाइप की ओर आकर्षित होते हैं। यदि हमने गुब्बारे को स्वेटर पर घिसा तो गुब्बारा स्वेटर की अपेक्षा अधिक संख्या में ऋणात्मक आवेशों को ग्रहण करेगा। जब गुब्बारे में स्वेटर की अपेक्षा अधिक संख्या में ऋणात्मक आवेश है और जब हम गुब्बारे को स्वेटर के नज़दीक लेकर जाते हैं, तब गुब्बारे और स्वेटर में आकर्षण होता है। ये दीवार है, यह भी तटस्थ या उदासीन है। इसका अर्थ यह है कि इसमें धनात्मक और ऋणात्मक आवेश समान संख्या में है। क्या होगा यदि हम गुब्बारा दीवार के नज़दीक ले जाएं? चूँकि गुब्बारे में ऋणात्मक आवेश है, इसलिए एक तरफ तो दीवार में जो ऋणात्मक आवेश है उनसे विकर्षण निर्माण होगा और दूसरी ओर दीवार के धनात्मक आवेश गुब्बारे के ऋणात्मक आवेशों को आकर्षित करेंगे। सोचिए क्या होगा यदि हम दो गुब्बारों को स्वेटर पर घिसे और फिर उन्हें एक दूसरे के सामने लाएं। क्यों ना आप इस सिमुलेशन के ज़रिए स्वयं ये इस प्रयोग का आजमाएं। इसके साथ आप अन्य पदार्थ जैसे प्लास्टिक, रेशमी कपड़ा, कागज़, सूखी पत्तियां और गुब्बारों या फिर आपके आसपास के अन्य किसी भी पदार्थ के सहायता से ये प्रयोग कर सकते हैं। अपने निष्कर्षों को अपने दोस्तों को भी बताएं। सारांश, हमने विद्युत आवेशों के बारे में बात की। चलिए इसे दोहराते हैं। विद्युत आवेश विद्युत के ब्लॉक अर्थात खंड निर्माण करने के समान होते हैं। दो प्रकार के आवेश होते हैं, धनात्मक आवेश और ऋणात्मक आवेश। समान आवेशों में विकर्षण होता है और भिन्न आवेशों में आकर्षण होता है।